नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे। आज हम बात करेंगे त्वचा की समस्या की। जी हाँ, बहुत सारे मेल हमारे पास आते हैं, बहुत सारे हमारे पास सवाल आते हैं जिसमें लोग त्वचा की समस्याओं के बारे में पूछते हैं और जानना चाहते हैं कि ज्योतिष के माध्यम से इसका इलाज कैसे संभव है। तो आज आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि अगर आपको त्वचा की समस्या है तो वो किस ग्रह की वजह से हो रही है और उसका समाधान, उसका निवारण क्या है। चाल चक्र में क्या खास है आज, चलिए बताते हैं। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि क्या आप त्वचा की समस्या से पीड़ित हैं और त्वचा की समस्या से अगर परेशान हैं तो क्या उपाय करना आपके लिए फायदेमंद होगा। सबसे पहले जानते हैं कि त्वचा की समस्या के लिए ज्योतिष में कौन से ग्रह जिम्मेदार हैं, कौन से प्लैनेट्स रिस्पॉन्सिबल हैं। देखिए, आपका शरीर पाँच तत्वों से मिलकर बना है, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। त्वचा का जो ये मामला है ना, ये पृथ्वी तत्व का मामला है, ये अर्थियल एलिमेंट का मामला है, ये पृथ्वी तत्व का मामला है। और मुख्य रूप से त्वचा की समस्या का संबंध जिस ग्रह से होता है उसे कहते हैं मरकरी, उसे कहते हैं बुध। बुध त्वचा को नवीन यानी नया और अच्छा बनाए रखता है। बुध त्वचा को अच्छा बनाता है, नया बनाता है। इसके अलावा मंगल और सूर्य भी त्वचा से संबंध रखते हैं। मंगल और सूर्य का प्रभाव भी त्वचा के ऊपर, स्किन के ऊपर जरूर होता है। मेष, मिथुन और कन्या राशि, ये तीन राशियाँ भी त्वचा से जुड़ी हुई होती हैं। खासतौर से मेष राशि और कन्या राशि का डायरेक्ट संबंध त्वचा के साथ होता है, त्वचा से इसका संबंध जुड़ा हुआ होता है और ये राशियाँ त्वचा की राशि मानी जाती हैं। तो वैसे तो बुध, सूर्य और मंगल तीनों त्वचा की समस्या देते हैं, लेकिन ओवरऑल बुध जो प्लेनेट है ये त्वचा से सीधे तौर से जुड़ा हुआ होता है और त्वचा की समस्याओं को जन्म देता है। सबसे पहले जानते हैं कि बुध की त्वचा की समस्या क्या है और बुध की त्वचा की समस्या का समाधान क्या है। देखिए, बुध की त्वचा की समस्या में त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ती हैं, कभी-कभी त्वचा रूखी हो जाती है, त्वचा में पपड़ी पड़ने लगती है, त्वचा खराब हो जाती है और त्वचा पर छोटे-छोटे बड़े सारे दाने भी आ जाते हैं और छोटे-छोटे धब्बे से पड़ जाते हैं अगर बुध कुंडली में गड़बड़ होता है तो। आमतौर से उम्र के 8 वर्ष से लेकर 20 वर्ष तक, और 60 साल के बाद बुध की समस्या ज्यादा परेशान करती है, यानी जन्म के 8 साल से लेके 20 साल तक, 20 साल तक त्वचा की समस्या ज्यादा होती है बुध वाली, या उम्र के 60 साल के बाद त्वचा की ज्यादा समस्या होती है बुध वाली। अगर बुध की त्वचा की समस्या ज्यादा है, अगर बुध की त्वचा की समस्या है तो क्या उपाय करना चाहिए? सबसे पहले अपने खान पान का हमेशा ध्यान रखें। खान पान के मामले में लापरवाही ना करें, खान पान का जरूर ध्यान रखें। अगर बुध की त्वचा की समस्या है, सप्ताह में एक दिन सिर्फ जलीय आहार ग्रहण करें, केवल लिक्विड डाइट लेके, जल पी के, दूध पी के, फलों का रस पी करके उपवास रखें। सप्ताह में एक दिन सिर्फ लिक्विड डाइट ग्रहण करें। सूर्य को नियमित रूप से जल चढ़ाएं। त्वचा की समस्या के मामले में सूर्य को जल चढ़ाना एक बड़ा मजबूत उपाय है, तो सूर्य को नियमित रूप से जल चढ़ाएं। सलाह लेकर के एक पन्ना या एक माणिक्य धारण करना भी फायदेमंद होगा। अगर त्वचा की समस्या है तो पन्ना या माणिक्य पहनने से लाभ होगा, लेकिन सलाह लेकर ही पहने तो ज्यादा अच्छा रहेगा। दूसरा जो ग्रह त्वचा की समस्या देता है उसे कहते हैं मंगल। मंगल की त्वचा की समस्या क्या है और इसका समाधान क्या है? देखिए, मंगल की त्वचा की जो समस्या है ये आंतरिक गड़बड़ियों की सूचना है। आपके शरीर का कोई ऐसा सिस्टम है जो बिगड़ गया है और जिसकी वजह से आपकी त्वचा पर निशान आ रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी त्वचा पर दाग धब्बे आ रहे हैं, कोई इंटरनल प्रॉब्लम हो गई है, तो वो समस्या मंगल की समस्या है। ये बताता है कि शरीर के अंदर केमिकल बैलेंस बिगड़ गया है और जब शरीर के अंदर केमिकल बैलेंस बिगड़ जाता है तब त्वचा पर समस्या आती है। ये समस्या होती है मंगल की। <clears throat> चूंकि मंगल सेनापति है, मंगल कुंडली के डिफेंस का प्लेनेट है, इसलिए शरीर में जब डिफेंस सिस्टम कमजोर हो जाता है, शरीर की रक्षात्मक प्रणाली कमजोर हो जाती है, शरीर में कोई केमिकल बैलेंस बिगड़ जाता है, तो त्वचा पर उसके निशान आ जाते हैं। मंगल के कारण त्वचा की समस्या में शरीर पर दाग और निशान दोनों पड़ जाते हैं। अगर मंगल की समस्या है त्वचा वाली तो शरीर पर दाग होते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं ना मेरे शरीर पर ब्लैक ब्लैक स्पॉट पड़ गए, या बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि दवा रिएक्ट कर गई, दवा का रिएक्शन होने की वजह से चेहरे पे दाग पड़ गए। तो ये जो रिएक्शन वाला पार्ट है शरीर का, ये मंगल का पार्ट है, और जब ये गड़बड़ होता है तो शरीर पर दाग और निशान पड़ जाते हैं।
कभी-कभी किसी दुर्घटना की वजह से भी मंगल शरीर पर दाग या निशान छोड़ देता है कि चेहरे पर कट का निशान आ गया या चेहरे पर दाग का निशान आ गया, चेहरे पर कटे हुए का निशान आ गया। इसके पीछे भी ज़्यादातर मंगल होता है जो दुर्घटनाओं के बाद शरीर पर दाग का या चोट का निशान छोड़ देता है। क्या उपाय करना चाहिए अगर मंगल को ठीक करना है? एक तो पानी का खूब सेवन कीजिए। अगर मंगल की वजह से त्वचा की समस्या है तो पानी का खूब सेवन कीजिए। उगते हुए सूर्य की रोशनी में कम से कम पांच मिनट तक बैठिए और सूर्य की रोशनी जब लेनी होती है तो सूर्य की तरफ पीठ करके बैठना चाहिए, तो उगते हुए सूर्य की रोशनी में पीठ करके बैठिए। तांबे के पात्र से पानी पीजिए। रात भर तांबे के गिलास में, लोटे में जल रखिए और सुबह उठकर वो जल पीजिए, उससे लाभ होगा। और सलाह लेकर के किसी विद्वान व्यक्ति से एक मूंगा धारण कीजिए और जहां जहां पर मंगल की वजह से दाग धब्बे या निशान हैं वहां पर नारियल का तेल लगाएं तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा। अब जानते हैं सूर्य की त्वचा की समस्या क्या है और सूर्य की त्वचा की समस्या का समाधान क्या है। सूर्य जो है त्वचा में मेलानिन की समस्या को, मेलानिन के पार्ट को नियंत्रित करता है। आपके स्किन का कालापन, आपके स्किन का गोरापन, ये सूर्य के मीटर से डिसाइड होता है। सूर्य त्वचा के मेलानिन वाले पार्ट को नियंत्रित करता है। इससे व्यक्ति के त्वचा के रंग में अंतर आ जाता है, त्वचा काली या सफेद हो जाती है। सूर्य की त्वचा की अगर समस्या होगी तो मेलानिन कंट्रोल नहीं होगा और त्वचा काली होती चली जाएगी। बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि मुझे सनबर्न की प्रॉब्लम है, मैं धूप में निकलता हूं या निकलती हूं तो शरीर झुलस जाता है, वो सूर्य वाली प्रॉब्लम है। झुलसी और टूटी टूटी सी त्वचा दिखाई देती है, लगता है जगह जगह क्रैक पड़ गया है शरीर में और शरीर में जगह जगह लाल लाल स्पॉट भी पड़ जाते हैं, लगता है शरीर जल गया है। जब सूर्य की वजह से त्वचा की समस्या होती है तब। अब अगर सूर्य की वजह से त्वचा की समस्या है तो इसको ठीक कैसे किया जाए? सबसे पहले उगते हुए सूर्य को जल अर्पित कीजिए। आप देख रहे होंगे कि त्वचा की कोई भी समस्या हो, मैं इस बात पे जोर दे रहा हूं कि सूर्य को जल चढ़ाएं, सूर्य की रोशनी में बैठें। सूर्य की रोशनी बहुत प्रभावशाली होती है। अगर कोई व्यक्ति नियमित रूप से सूर्य की रोशनी का सेवन करे तो उसे त्वचा की समस्या कभी हो ही नहीं सकती, उसको त्वचा की और पेट की समस्या नहीं होगी।
तो उगते हुए सूर्य को जल अर्पित करें, गरिष्ठ भोजन और मांसाहार से परहेज करें। अगर त्वचा की समस्या सूर्य वाली है तो तेल मसालेदार भोजन और नॉन वेजिटेरियन फूड से परहेज करें तो अच्छा होगा। रस वाले जो फल हैं, मौसमी है, संतरा है, ठीक है ना, रस वाले फल और नींबू पानी का प्रयोग करें। दिन में कम से कम दो बार नींबू पानी जरूर पिएं, उससे लाभ होगा। और सूर्य की अगर समस्या है त्वचा की तो सलाह लेकर के एक मोती या एक ओपल धारण करना फायदेमंद होगा। और अगर आप रत्न नहीं पहन सकते तो चांदी का एक कड़ा पहन लें, चांदी का एक छल्ला पहन लें, चांदी की एक चेन पहन लें, जो भी आपको ठीक लगे। चांदी धारण करना भी ऐसी दशा में लाभकारी होता है, ऐसी दशा में लाभकारी जरूर होगा। तो त्वचा की समस्या के बारे में सूर्य, मंगल और बुध की महत्वपूर्ण भूमिका है, लेकिन अगर नियमित रूप से सूर्य भगवान को जल चढ़ाया जाए और अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को, अपने पाचन तंत्र को ठीक रखा जाए तो बाकी तरह की मुश्किलें आने की संभावना नहीं बनती।